तो गाइस आज की इस वीडियो का टॉपिक है best gaming smartphone under 12000। तो गाइस अगर आपका बजट है बारह हज़ार रुपए के आसपास और उसमें आपको चाहिए एक बेस्ट गेमिंग स्मार्टफोन, तो ये वीडियो आपके लिए परफेक्ट है, क्योंकि भाई मैंने काफी ज्यादा रिसर्च करी, जितने भी स्मार्टफोन मैंने इस वीडियो के अंदर ऐड करे उनके मैंने gaming test and camera review, overall review मैंने चेक करे, उसके बाद इस वीडियो के अंदर ऐड करा। यानी गेमिंग के हिसाब से जो फीचर्स चाहिए वो यहाँ पर आपको सभी फोन्स में देखने को मिल जाते हैं। लाइक वन ट्वेंटी हर्ट्ज की स्मूथ डिस्प्ले मिल जाती है, फोर्टी फाइव वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है, 40 से 60 एफपीएस की गेमिंग फोन्स में आप कर सकते हो, अच्छी खासी डिजाइन मिल जाती है। तो अगर आप जानना चाहते हो कि कौन कौन से बेस्ट स्मार्टफोन है तो वीडियो को बिना स्किप के एंड तक जरूर देखना, और वीडियो के साथ ही साथ मैं आपको बताता चलूंगा कि कौन सा स्मार्टफोन किस यूजर के लिए बेस्ट रहेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ गाइस, थोड़ा सा मेरा गला खराब है तो इस वजह से ऑडियो थोड़ी सी सही नहीं आएगी, तो एडजस्ट कर लेना। तो गाइस यहाँ पर आपका जो चौथे नंबर वाला स्मार्टफोन है जो कि Redmi 12 5G smartphone है। देखो इस बजट के हिसाब से मैं इसे एक बैलेंस स्मार्टफोन बोल सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पर आपको फीचर्स टॉप नॉच के देखने को मिलते हैं और खास तौर पर जो Redmi के फोन्स होते हैं वो कम बजट के अंदर अच्छे फीचर और बिल्ड क्वालिटी प्रोवाइड कराते हैं। तो अब इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। देखो सबसे पहले इसकी जो डिजाइन है वो मुझे काफी बढ़िया लगी, क्योंकि इसके बैक में आपको ग्लास बॉडी देखने को मिलती है, तो डिजाइन वाइज स्मार्टफोन सही है। एंड अब इस स्मार्टफोन के मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। यानी ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 पर रन करता है, एट एम एम की थिकनेस है, वन नाइनटी नाइन ग्राम का स्मार्टफोन है, तो काफी स्लिम स्मार्टफोन आप इसको बोल सकते हो। एंड भाई अब इस स्मार्टफोन की चिपसेट के बारे में बात करते हैं, जो कि इसका हाईलाइट पॉइंट है, क्योंकि गाइस यहाँ पे क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन फोर जेन टू चिपसेट मिल जाता है और साढ़े चार लाख के आसपास अंतुतु स्कोर मिल जाता है। यानी एफपीएस की बात करें तो 40 एफपीएस की गेमिंग आप इसके अंदर आराम से कर सकते हो और कूलिंग सिस्टम का सपोर्ट तो नहीं है, लेकिन स्मार्टफोन हीट वगैरह नहीं होता है। एंड इसके अलावा हाइब्रिड सिम स्लॉट मिल जाता है और गाइस पांच हजार एम एच की बैटरी है, अठारह वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। तो चार्जिंग में भाई थोड़ा सा टाइम लग सकता है, बाकी का बैटरी बैकअप तो यहाँ पे आपको डिसेंट मिल जाता है। एंड इसी के साथ 6.7 इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है, 90 हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले, पंच होल कटआउट के साथ मिलती है और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन मिल जाती है। आउटडोर के लिए 450 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। तो ओवरऑल देखा जाए तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो मुझे एवरेज लगी। एंड गाइस बैक में दो कैमरे मिलते हैं, जिसमें से मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है और 8 मेगापिक्सल की सेल्फी है, यानी बैक कैमरे से आप 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो 30 एफपीएस पर। तो कैमरा क्वालिटी मुझे प्राइस के हिसाब से एवरेज लगी, यानी ठीक ठाक फोटो आप इससे खींच सकते हो। एंड डे लाइट कंडीशन में भी अच्छे फोटो निकल के आ जाते हैं। एंड सिक्योरिटी के लिए साइड माउंट फिंगरप्रिंट है। तो फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं तो four G B RAM one twenty eight G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको मिल जाती है बारह हजार रुपए के बजट के अंदर। और यहाँ पे आपको एक हजार रुपए का कूपन मिल जाता है, तो तब जाके ये ग्यारह हजार रुपए के आसपास कंसीडर कर सकते हो। और डायरेक्ट मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, आप रिसेंटली चेकआउट कर सकते हो, बाद में कमेंट मत करना कि प्राइस चेंज हो गई। तो गाइस इस फोन को मैं उन यूजर्स के लिए ज्यादा रिकमेंड करूंगा जिनको एक बैलेंस स्मार्टफोन चाहिए रेडमी की तरफ से, तो इसको आप कंसीडर कर सकते हो। तो गाइस वीडियो में थोड़ा सा आगे बढ़ते और अब बात करते हैं लास्ट तीसरे स्मार्टफोन के बारे में, जो कि लावा की तरफ से आता है स्ट्रॉम 5G smartphone. तो गाइस आपको भी पता है लावा अभी के टाइम पे कम बजट के अंदर अच्छे स्मार्टफोन लॉन्च कर रहा है, जिसमें आपको काफी अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं। तो अब इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। देखो गाइस ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 पर रन करता है, यानी 8.29 mm की थिकनेस है, 214 ग्राम का स्मार्टफोन है, तो काफी ज्यादा भारी और बड़ा स्मार्टफोन लगेगा। सबसे मेन चीज है इसकी जो डिजाइन है वो मुझे काफी ज्यादा बढ़िया लगी, क्योंकि इसके बैक में आपको ग्लास बॉडी देखने को मिल जाती है और व्हाइट कलर में तो एकदम डिसेंट लगता है। एंड भाई अब इसके चिपसेट के बारे में बात करते हैं, यानी गाइस मीडियाटेक का डायमेंसिटी 6080 वाला चिपसेट मिल जाता है, यानी साढ़े चार लाख के आसपास अंतुतु स्कोर मिल जाता है। और इसके अंदर आप 40 एफपीएस की गेमिंग आराम से कर पाओगे एंड हीटिंग इशू वगैरह आपको इसके अंदर देखने को नहीं मिलेंगे। एंड गाइस सिक्योरिटी के लिए आपको मिल जाता है साइड माउंट फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिल जाता है, हाइब्रिड सिम स्लॉट मिल जाता है, मोनो स्पीकर्स मिल जाते हैं एंड पांच हजार एम एच की बैटरी है, 33 वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। तो ओवरऑल बैटरी डिपार्टमेंट यहाँ पर आपको बढ़िया मिल जाता है। इसी के साथ 6.7 इंच की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले जो कि एक 120 हर्ट्ज के साथ देखने को मिलती है, पंचोल कटआउट के साथ मिलती है। तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, कलर्स वगैरह डिटेल्स काफी अच्छी निकल के आती है और गेमिंग के लिए तो अच्छी रहेगी। इसी के साथ बैक में आपको दो कैमरे मिलते हैं, जिसमें से मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड 16 मेगापिक्सल की सेल्फी है। तो बैक कैमरे से आप 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे 30 एफपीएस पर। तो ओवरऑल देखा जाए तो कैमरा क्वालिटी मुझे प्राइस के हिसाब से अच्छी लगी, अच्छे खासे कलर्स और डिटेल निकल के आ जाती है। तो फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं। तो eight G B RAM one twenty eight G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको बारह हजार रुपए के अंदर मिल जाती है। देखो गाइस इस फोन को मैं उन यूजर्स के लिए ज्यादा रिकमेंड करूंगा जिनको एक क्लीन एंड्रॉइड एक्सपीरियंस चाहिए, उसी के साथ बड़ी रैम और स्टोरेज चाहिए और चिपसेट भी अच्छा चाहिए, तो मेरे ख्याल से आप इसको कंसीडर कर सकते हो और डिजाइन भी इसके अंदर आपको बढ़िया मिल जाती है। एंड इसके अलावा वीडियो को लाइक कर दिया करो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो यार, ये तो एकदम फ्री है। एंड इसके अलावा मेरा एक टेलीग्राम पे चैनल है जिस पर मैं न्यू वीडियो एंड जिन फोन्स पे अच्छे खासे ऑफर्स चलते हैं और गुड डील्स को शेयर करता रहता हूं, तो जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से रिसेंटली चेकआउट कर सकते हो। एंड गाइस वीडियो में थोड़ा सा आगे बढ़ते और अब बात करते हैं वीडियो के सेकंड लास्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो है कि मोटो जी थर्टी फोर 5G smartphone है। तो गाइस आपको भी पता है मोटोरोला के कम बजट के अंदर अच्छे स्मार्टफोन देखने को मिल जाते हैं। तो मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। देखो इसके अंदर आपको दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जिसमें से एक वीगन लेदर डिजाइन के साथ मिलता है और एक प्लास्टिक फ्रेम के साथ। और मुझे खुद पर्सनली वीगन लेदर डिजाइन वाला अच्छा लगता है। तो अब इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। देखो डिजाइन वाइज तो ये स्मार्टफोन आपको अच्छा लगेगा। एंड गाइस ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 14 पर रन करता है, एट एम एम की थिकनेस है, 180 ग्राम का स्मार्टफोन है, तो काफी लाइट वेट और स्लिम स्मार्टफोन आप इसको बोल सकते हो। एंड अब इस स्मार्टफोन के चिपसेट के बारे में बात करते हैं, जो कि इसका हाईलाइट पॉइंट लगा, क्योंकि क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 695 वाला चिपसेट मिल जाता है, जो कि इस बजट में आने वाला पहला स्मार्टफोन है, क्योंकि ये 18 से उन्नीस हजार रुपए के फोन्स में देखने को मिल जाता है। देखो यहाँ पे आप बीजीएमआई में आप 40 एफपीएस की गेमिंग कर सकते हो एंड कॉल ऑफ ड्यूटी में 60 एफपीएस की गेमिंग कर पाओगे। तो परफॉर्मेंस वाइज ये स्मार्टफोन आपको डिसेंट मिल जाता है, हीटिंग इशू देखने को नहीं मिलेंगे। सवा चार लाख के आसपास अंतुतु स्कोर मिल जाता है। एंड गाइस एट जीबी की वर्चुअल रैम ऐड कर सकते हो एंड हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है। एंड गाइस पांच हजार एम एच की बैटरी है, ट्वेंटी वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। तो बैटरी डिपार्टमेंट यहाँ पे अच्छा मिल जाता है, थोड़ी सी चार्जिंग स्लो है, तकरीबन सौ मिनट के अंदर फुल चार्ज हो जाता है। इसी के साथ डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं, डिस्प्ले में भी काफी अच्छे फीचर्स मिलते हैं, यानी सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले जो कि एक I P L C D panel है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले है। आउटडोर के लिए आपको मिलती है फाइव हंड्रेड नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। तो गाइस ओवरऑल डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, चिन बेजल्स हैं, वो मुझे काफी अच्छे लगे और काफी डिसेंट कलर्स निकल के आ जाते हैं, तो डिस्प्ले डिसेंट बोलूंगा मैं। इसी के साथ बैक में दो कैमरे हैं, जिसमें से मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, 16 मेगापिक्सल की सेल्फी है, यानी बैक कैमरे से आप 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। तो ओवरऑल कैमरा क्वालिटी यहाँ पे मुझे बढ़िया लगी। अच्छी बात यह है कि इसके अंदर डिटेल्स और कलर्स बूस्ट देखने को मिल जाते हैं, तो फोटो ओवरऑल डिसेंट निकल के आता है। एंड सिक्योरिटी के लिए साइड माउंट फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक का सपोर्ट मिल जाता है, डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट मिल जाता है, तो ऑडियो को जो आउटपुट है वो यहाँ पर आपको अच्छा मिल जाता है। इसी के साथ फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं, यानी guys eight G B RAM one twenty eight G B का स्टोरेज है जिसकी प्राइस बारह हजार रुपये है and four G B RAM one twenty eight G B का जिसकी प्राइस ग्यारह हजार रुपये है। इस फोन को मैं उन यूजर्स के लिए ज्यादा रिकमेंड करूंगा जिनको एक ऑलराउंडर सा स्मार्टफोन चाहिए, तो आप इसको कंसीडर कर सकते हो। तो गाइस अब वीडियो में थोड़ा सा आगे बढ़ते और अब बात करते हैं नंबर वन वाले स्मार्टफोन के बारे में, जो कि अभी लेटेस्ट के अंदर ही लॉन्च हुआ है, जो है कि Realme twelve X five G smartphone है। देखो गाइस आपको भी पता है रियलमी अपनी डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी के लिए जाना जाता है। तो अब इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं, यानी गाइस ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 14 पर रन करता है, सेवन पॉइंट सिक्स एम एम की थिकनेस है, वन एटी एट ग्राम का स्मार्टफोन है, तो काफी ज्यादा स्लिम और लाइट वेट स्मार्टफोन है। और इसके अंदर आपको बैक में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, एक वीगन लेदर डिजाइन के साथ मिलता है और एक प्लास्टिक फ्रेम के साथ। और डिजाइन वाइज भी ये स्मार्टफोन मुझे काफी बढ़िया लगा। एंड अब इस स्मार्टफोन का जो हाईलाइट पॉइंट है वो है इसका चिपसेट, क्योंकि ये मीडियाटेक का डायमेंसिटी इकसठ सौ प्लस वाला चिपसेट है, साढ़े चार लाख के आसपास अंतुतु स्कोर आ जाता है और फोर्टी एफपीएस की गेमिंग आप इसके अंदर कर सकते हो। और जायरो वैसे सभी स्मार्टफोन में आपको अच्छा देखने को मिल जाता है। एंड परफॉर्मेंस रिलेटेड आपको कोई इशू नहीं है। एंड ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिलता है, पांच हजार एम एच की बैटरी है, फोर्टी फाइव वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है, यानी गाइस पैंतीस मिनट के अंदर फिफ्टी परसेंट चार्ज हो जाता है, जो कि एक हाईलाइट पॉइंट लगा मेरे को इस फोन का। एंड गाइस इसी के साथ आपको मिलती है सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले, जो कि एक I P L C D panel है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले पंचोल कटआउट के साथ मिलती है। और आउटडोर के लिए आपको मिल जाती है नाइन फिफ्टी नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। तो ओवरऑल डिस्प्ले की जो क्वालिटी है डिसेंट लगी मेरे को, चिन वगैरह भी काफी कम देखने को मिल जाते हैं, तो डिस्प्ले डिसेंट बोलूंगा। एंड गाइस बैक में दो कैमरे हैं, जिसमें से एक ही काम का है, जिसमें मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है और 8 मेगापिक्सल की सेल्फी है, यानी बैक कैमरे से आप 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो 30 एफपीएस पर। तो कैमरा मुझे इस फोन का काफी बढ़िया लगा, डिटेल्स निकल के आ जाती है कैमरे के अंदर, फंची कलर्स देखने को मिलते हैं। इसी के साथ सिक्योरिटी के लिए साइड माउंट फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलता है। तो फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं, यानी guys four G B RAM one twenty eight G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको बारह हजार रुपए मिल जाती है, जिसको आप फ्लिपकार्ट से कंसीडर कर सकते हो। देखो इस फोन को मैं उन्हीं के लिए ज़्यादा रिकमेंड करूंगा जिनको गाइस अच्छी खासी फास्ट चार्जिंग चाहिए, डिजाइन भी एकदम बढ़िया हो, तो मेरे ख्याल से आप इसको कंसीडर कर सकते हो। गाइस ये फोन थे आपके जिनको आप कंसीडर कर सकते हो बारह हजार रुपए के बजट के अंदर। अगर आपका फिर भी कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। तो चलिए वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, आपसे मिलता है अगली वीडियो के अंदर।